students welcome back our today's topic is objectives of educational guidance educational guidance से किड़े किड़े objectives ने उदेश ने first है to select wise curriculum मींज ऐस्टन दा curriculum select करन दे विच help करना जीड़ा के बच्चे दिली suitable होगे next है to improve methods of study अगला हुदेश educational guidance परवाइड करन दा के है जो भी बच्चे दे पढ़न दे method ने study करन दे methods ने उन्हानों improve करना है क्योंके जीकर कोई बच्चा किसे सब्जक्ट दे विच वीक है उनों से educational guidance परवाइड कर दिया तो अपने जीड़ा study करन दे method उन्हानों improve करेगा क्योंके हो सा रहके बच्चे दे पढ़न दे टांग दे विच कोई problem होगे next day to provide special method of education for backwards students स्कूल दे विच कुछ बच्चे जीड़े पढ़न दे विच बहुत पच्छडे हुए हुँदे ने ओना नूँ जीड़े special method परवाइड करौना जा ओदे ना education परवाइड करना क्योंके सी ओ बच्चे नूँ भी नाल लेके चलना होंदा है जीड़े के educationally backward ने इसकारके ओना बच्चे दे ले जीड़े special method परवाइड करौना भी educational guidance दा एक objective है next step to make special arrangements for gifted students फिर अगला ओदेश educational guidance दा के जीड़े बच्चे gifted हन दे या ओना दली जीड़े special arrangements ने ओना दा परवाइड करवाणा ताँ जीड़े विद्यार्थी ने अग्गे जाके हो जीड़े success आउ प्रापत कर सकन to take admission admission land दे ले भी ताम वे किसे भी course देश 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 समने रख दिया to make suitable adjustments अगला हुदेश के जो suitable adjustments ने ओबना ओना एक किजड़ा बच्चा यह जदो कोई भी किसे भी school देश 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 gewoon admission लें uses उत्थे educational guidance से दौरा ही हो जड़ी suitable adjustment हो कर सकते हैं क्योंकि सारे बच्चे सारे थामते अड़्जस्ट नहीं कर सकते हैं इस करके educational guidance से दौरा से जड़ी suitable adjustment हो possible बना सकते हैं तो help in selection of vocation अगला हुदेश के बच्चे नूँ कोई भी जड़ा vocation है उह हो स्लेक्ट करें देविछ help कराऊना उन्हों vocation दे नाल related education बच्चा स्लेक्ट करेगा के मैं केड़ा course पढ़ना है ते ओदेविछ की हैगा ता ओहो educational guidance दे दौरा ही बच्चा जड़ा अपना कित्ता है अपना जड़ा vocation है उन्हों स्लेक्ट कर सकते हैं तो help for competitive exams हों जड़े बच्चे ने आजकाल तुसी देखो भी किन्ना competition दा टाइम है ता असी उन्हों बच्चा नूं competitive exams दे विचे जड़े preparation दे ली किसी दी जूरत पें दिये educational guidance दी सब्त पहला है कि तुसी केसी field दे विचे जाना है तुसी किस तरह अधर टैस्ट देना है क तुसी कोचिंग ले साथ के डिये best books ने इसारी किये educational guidance नेक्स्ट है to develop good study habits अगला उदेश के जड़े बच्चे ने उना लिचे वधिया जड़ेया study दिया आता ने हो पैदा करना क्योंकि educational guidance से दौरा सी बच्चे नों पढ़न दिया जड़े आता ने हो नों देखो improve कर सकने ते बच्चे ने जड़े आउटपूट है हो अटोमेटिकली वधिया हो जगी Next है making adjustment in school curriculum and life Educational guidance ता अगला objective कि एदिना जड़े बच्चे ने हो school curriculum ते जड़े life आउना दि ओदे विच्च अड़े अड़ेस्ट करन दे उना नों योग बनाना है क्योंके ज़ो school curriculum होंदा है ते life होंदा है एदि विच्च डिफ्रेंस होंदा है बट असी बच्चे नूँ adjust करन दे योग बनाना है Next है to develop positive attitude अगला aim ज़ा objective कि ए बच्चे ने विच्च जड़ा education दे प्रती positive attitude पैदा करना तान दे बच्चे अपनी study दे विच्च interest लेन Next है to help for planning wisely बच्चे ने अपनी study दे नार लेटर कोई भी planning करनी है तान दे उनों wisely कर सकन एदली भी जड़ी educational guidance है बच्चे नों दी जरूर्त भी पैंदी है ते educational guidance परवाइड करन दा objective भी होंदा है कि जड़ी बच्चे ने हो अपनी education दे आर लेटर जड़ी प्रोग्राम्स ने उना दे नाल wisely जड़ी planning हो कर सकन Next है to help the children to know himself अगला उदेश के जड़ी बच्चे ने हो अपने अप बड़ी जान सकन कि उन्दने केड़ी ये capabilities ने की capacities ने ओ की पढ़ सकते ने की कर सकते ने guidance है असी बच्चे दी help कर सकते हैं Next है to help the students to get the best out of children means बच्चे दा विच जो उधे innate qualities हों गया ने उन्हों बच्चे दे विच्चों बार कड़ना educational guidance दोरा जड़ो सी बच्चे ने गालबात कर दे हैं तो बच्चा अपने बड़े सांदास दाए के मेरे इंटरस्ट की ने असी फिर उन्हों बार कड़ना है जो दे बच्चे टैलेंट ने तो दे according सी बच्चे ने जड़ी guidance हो परवाइड करनी है to provide knowledge about admission terms अगला उदेश educational guidance दा के बच्चे नो जो admission ना related terms ने जिरू किते भी दाखला लेना होंदा है ता हर एक स्कूल या कुछ terms होंदियाने शर्ता होंदियाने ओदे बारे बच्चे नो जड़ी जानकर यहो provide करना to help the students to find the purposes and functions of different types of school अगला उदेश के जड़े बच्चे ने से उना नो ए फाइंड करने योग बना उना के जड़े different types of schools होंदे ने उना ने जड़े purposes होंदे ने ते functions होंदे ने केड़े केड़े होंदिया क्योंकि हारे के जड़े स्कूल हो different purpose नो लेके different functions ही कर दाए जिदांके special school ने ताहो थे special purpose ने खोलेगे ने ते उना ने जड़े function ने होगी special ही होंगे next है to help the child in knowing the availability of scholarships होंदे ने जिना दे विच के बच्चे ने ए देखा जानदा है के बच्चे दे परसेंटेज किनने है ता से उनों की दास्ते हैं कि तो आड़े जड़े परसेंटेज है 10th दे विच्चो प्लस 2 जा graduation दे विच्चो एन नी होनी चाही दिए ता ए भी बच्चे दी educational guidance है होन scholarship education दे नार लेटर होन दिए क्योंकि बच्चा जदों की दे भी पाढ़ रहे है ता होन जो scholarship परबाइड किती जान दिए ता होदी education दे विच्चो help होन दिए इस करके बच्चे नो ए जानू करोना क्या अगर तुसे scholarship अवेल करना चाहने हो ता काड़ी परसेंटेज किन्दी होनी चाही दिए ओधे काड़ी ने next है to help the children to know the weak points of educational achievements educational guidance ता अगलाव देशे है कि बच्चे नो ओधे जड़े weak points ने जो दिए educational achievements नो डाउन कर रहे ने ओधे केड़े केड़े कारन ने ओधे बारे जानू करवाना ता जो जड़ेड़ा बच्चा हो अपने उना problems नो दूर कर सके जीदना जड़ी ओधी educational achievement दे लेवल कटे next है to assist students in getting information about further education क्योंकि बच्चे जी आज education ले रहे हैं ता काले भी उनने education लेनी है इस करके educational guidance ता आगला objective भी बच्चे ने help करना कि जो उनने फर्दर education लेनी है ओधे बारे information दिती जान दिया दिचुना कि तुसी की कर सकते हो बच्चे पॉली टेकनिक दे विच कोई डिपलोमा कार रहे है ता डिपलोमा करना दिवाद ओधना डिलेटिड बी टेक भी हो सकते है कुछ होर जेड़े courses ने ओवी आ सकते है इस करके एक बच्चे नो further education दे लेई जेड़े information आओ परवाइड करोना भी educational guidance ता मेन objective है next है to diagnose the learning difficulties educational guidance ता आगला objective के जेड़े बच्चे नों learning देविच सिखन देविच जो भी difficulties आ रही है ने उन्हानों diagnose करना उन्हानों दूर करना सिखन देविच किस तरह किस सब्जेक्ट देविच बच्चा वीक हो सकता है ता ज़रों सिखना रेलेटेड होनों educational guidance परवाइड करांगे help दमांगे ता बच्चा automatically उदी जेड़े learning difficulty यह दूर हो सकती है to provide information to the individual regarding his potentialities means कि जो भी individual है जो भी student है उन्हों पोटेंशलिटीज की ने मिन्स समरथावां की ने उन्हान देवारे information परवाइड करना इक जड़ा बच्चा उन्हों खुद नों अपने अबर नहीं पता होंदा कि उन्हें की potentialities ने स्पोर्ज करो बच्चा उन्हें 10th pass किती है ताह उन्हों एक गे देखते भी मैं केड़ी सब्जक्ट चूज करां जेकरो पड़न देविच बहुत अच्छा है बटो आर्स लेलेंद है तांकि यह वी जड़ी हो ते पोटेंशली टीजनेगों उन्हों सही तरीक ना यूज नहीं कर पाएगा अगर बच्चा मैज साइसे बहुत अच्छा रहा नाली कांसी उन्हों मेडिकल जा नॉन मेडिकल सुजेस्ट कर सकते हैं तो हेल्प दा स्टूडेंट्स तो सॉल्व इस पर्सनल प्रोब्लम्स होन educational guidance है ज़ी बच्चे नालना परसनल प्रोब्लम्स नूं भी सॉल्व कर दिया नों पर्सनल प्रोब्लम्स करण के बच्चे लह द खो स्टडी दे विछ मांच नहीं लग रहे है बच्चे कि नों किसे subject दिना आर्लेटर कोई प्रोब्लम्स आहीं ए भी बच्चे दिस परसनल करना उन्हार विच उन्हादी help करना नेक्स्ट है to select good books educational guidance ता अगला objective के जड़े विद्यार थी ने उन्हानु चंगिया बुक्स चूज करन दे योग भुणाना उन्हानु चंगिया बुक्स तो देखो तुसी भी बियाड कार रहे हूं ता किन्ने राइटर जिया बुक्स देखो प्रम काणिया बुक्स ट्रॉच्टिव की था उन्हां प्रम काणिया स्विद्य था देखो ओन।